नमस्कार दोस्तों, मैं ashwani Pandey, स्वागत है आप सबका एक नई वीडियो में। ना आप सबको ये तो पता चल ही गया होगा कि इंडिया और चाइना के जो ट्रूप्स हैं उनके बीच में क्लैश हुआ है। इस बार ये क्लैश गलवान में नहीं हुआ है, बल्कि ये Arunachal Pradesh के tawang sector में हुआ है। हुआ क्या कि जिस एरिए को कंट्रोल करती थी Indian army, उस एरिए में Chinese army दखलंदाजी दे रही थी, वहाँ पे इंटरफेरेंस कर रही थी, बार-बार आने की कोशिश कर रही थी और उसके बाद में दोनों तरफ से झड़प हो गई है। ओबियसली इंडिया और चाइना के बीच जब भी झड़प होती है तो उसमें गोली की यूज नहीं किया जाता है, गन का यूज वर्जित है। इस वजह से इस तरह से गलवान में क्लैश हुआ था, हुआ वैसे ही है, लेकिन कोई कैजुअलिटी नहीं हुई है किसी भी साइड से। लेकिन आठ से नौ सोल्जर्स इंडिया के घायल हुए हैं, छोटी मोटी इंजरी आई है। और रही बात चाइनीज़ साइड की, तो वो अभी क्लियर नहीं है कि उनके कितने सोल्जर्स घायल हुए हैं या इंजरीज आई हैं, लेकिन उनके सोल्जरों को भी इंजरी आई है जैसे इंडियन सोल्जर्स को आई है। ओबियसली चाइना इसको रिवील करेगा नहीं करेगा ये उसके खुद के माइंडसेट पे है, लेकिन दोनों तरफ के सोल्जरों को चोट लगी होगी। ओबियसली जब इंडिया के सात आठ सोल्जर नौ सोल्जर को इंजरी छोटी मोटी आई है तो चाइनीज सोल्जर्स को भी आई होगी। अभी ये बात क्लियर नहीं हुई है कि कितने सोल्जर चाइना के भी इंजर्ड हुए हैं, क्योंकि ये तो इन द फ्यूचर पता चलेगा। Tawang sector पड़ता है Arunachal Pradesh में और ये पहली बार है कि कोई मेजर कॉन्फ्लिक्ट Indian army और Chinese army के बीच में Arunachal Pradesh में हुआ है। इससे पहले लद्दाख एरिया में हो चुका है दो हज़ार बीस में, और अब यहाँ पे देखा जा रहा है दो हज़ार बीस के बाद ये मेजर कॉन्फ्लिक्ट हुआ है। और जो Arunachal Pradesh है उसको साउथ तिब्बत बोलता है चाइना। वैसे तो तिब्बत ही उसका नहीं था, लेकिन अब तिब्बत जब उसका हो गया तो अब वो Arunachal Pradesh को साउथ तिब्बत बोलता है। इस वजह से वो पूरे Arunachal Pradesh को ही क्लेम करता है। हालांकि इंडियन और यूएस आर्मी ने भी उत्तराखंड में किया है एक्सरसाइज, जो सौ किलोमीटर दूर था सिर्फ चाइना से, तो इस वजह से चाइना ने उस पर कड़ी प्रतिक्रिया दी थी। और इसको इस नज़रिए से भी देखा जा सकता है कि चाइना या तो फिर कुछ मैसेज सेंड करने के माइंडसेट से इस तरह से अग्रेशन दिखा रहा हो कि देखो आपने कोई भी मिलिट्री एक्सरसाइज कर ली तो क्या हुआ, हम इससे कोई हमें फ़र्क नहीं पड़ता। और या फिर ये हो सकता है कि चाइना के जो इंटरनल इश्यूज़ हैं उसको वो एक्सटर्नल में कन्वर्ट करना चाह रहा है, क्योंकि बहुत हैवी लेवल पे अभी पिछले दिनों वहाँ पे स्ट्रीट प्रोटेस्ट हुआ है, लिटरली गवर्नमेंट के खिलाफ नारे लगाए गए हैं। और ये पहली बार देखने को मिल रहा है लगभग में पिछले बीस से पच्चीस साल में कि चाइना में स्ट्रीट प्रोटेस्ट हो रहे हैं। और लिटरली शी जिनपिंग के कार्यकाल में तो ये पहली बार ही देखने को मिल रहा था कि जो उनकी जीरो कोविड पॉलिसी थी उसके अगेंस्ट इस तरह से लोग स्ट्रीट पे आ गए और उनको लिटरली चैलेंज किया और ये कहा कि शी जिनपिंग को हटा दो गवर्नमेंट से। तो अब वो इंटरनल इशू था उनका और वो एक्सटर्नल में इसको कन्वर्ट कराना चाहते होंगे, क्योंकि चाइनीज़ लोगों का एक बार सर्वे हुआ था और उसमें ये लाइन थी कि सबसे ज़्यादा खतरनाक या सबसे बड़ा एनिमी वो किसको मानते हैं पूरे वर्ल्ड में, तो उसमें सबसे ज़्यादा प्रेफर इंडिया को किया गया था। तो यानी इससे ये क्लियर होता है कि चाइनीज़ लोगों का जो मेंटालिटी है वो इंडियंस के या इंडिया के आर्मी के अगेंस्ट या इंडियंस के अगेंस्ट किस तरह से काम करता है। तो ऐसे में शी जिनपिंग ने उनके भावनाओं को यूज करने के लिए और लिटरली जो इंटरनल इशू है उसको दबाने के लिए ये एक तरीके से माइंड गेम खेल दिया है कि देखो भाई हमारे देश पे खतरा है और इस टाइम पे हमें बाहर फोकस करना है। तो ऐसे में क्या होता है, जब देश की बात आती है तो सारी कम्युनिटी एक साथ आ जाती है और सारे सोशल और जो भी इशूज़ होते हैं सोसाइटी के या जो भी इंटरनल इशूज़ होते हैं वो सब पीछे पड़ जाते हैं और आगे आ जाता है इंटरनेशनल मुद्दा। तो अब वही करने के मूड में शी जिनपिंग कर सकते हैं इस तरह की हरकत। और वैसे भी अभी लास्ट टाइम पे जब बाली में नरेंद्र मोदी और शी जिनपिंग मिले थे तो उस टाइम पे सिर्फ उन लोगों ने हाथ मिलाया था और कोई बातचीत विशेष नहीं हुई थी। इंडिया जी ट्वेंटी की प्रेसिडेंसी संभाल रहा है इस साल 2023 में, तो इस वजह से ये भी देखा जा सकता है कि इंडिया में जो अगस्त में लगभग में होने वाला है जी ट्वेंटी का समिट, उसमें शी जिनपिंग इंडिया भी आ सकते हैं। तो इस बीच में अगर इस तरह के कोई क्लैश और बढ़ जाते हैं या कोई और कॉन्फ्लिक्ट हो जाती है, कोई प्रॉब्लम एस्केलेट हो जाती है, तो इसके लिए फिर प्रॉब्लम क्रिएट होती रहेगी। और वैसे हमारे जो विदेश मंत्री एस जयशंकर साहब हैं, उन्होंने लिटरली कई बार ये बात बोला है कि इंडिया और चाइना के बीच में रिलेशन बिल्कुल भी नॉर्मल नहीं है और यही देखने को भी मिल रहा है। और इससे क्लियर हो जाता है कि इंडिया को जो सेल्फ रिलायंट बनने का लक्ष्य है वो बहुत जल्दी ही पूरा करना पड़ेगा, क्योंकि चाइना से अगर हम पूरी तरह से अपना व्यापार ख़त्म कर दें तो चाइना का भी काफ़ी इकोनॉमिकली नुकसान होने वाला है। और इस तरह से चाइना अगर एग्रेशन दिखाएगा तो फिर हमारे पास ऑप्शन बचता नहीं है। 2020 के बाद इंडियन गवर्नमेंट ने काफ़ी उनके ऐप्स वगैरह को बैन किया था, बहुत सारा सामान उनसे लेना बंद किया था। लेकिन इस साल फिर से जब नॉर्मलाइजेशन की तरफ थोड़ा गया रिलेशन तो अब फिर से यही होने लगा था, काफ़ी व्यापार बढ़ गया था, हमारे ऊपर ट्रेड डेफिसिट बढ़ रहा है। ऐसे में बस एक ही बात सामने आती है कि हमें जितना जल्दी सेल्फ रिलायंट बन जाएंगे, जितना जल्दी हम आत्मनिर्भर बन जाएंगे, उतना ही हमारे लिए फ़ायदा है। बाकी Indian army ने अच्छा खासा मुकाबला किया है और चाइना छुपा जितना भी ले, लेकिन उनके सोल्जर्स को काफ़ी हैवी इंजरी आई है, ये क्लियर है। अब देखते हैं कि चाइना क्या बताता है, ये देखने वाली बात होगी। बाकी ऐसी और वीडियो देखने के लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें, हमें इंस्टाग्राम पे फॉलो भी कर सकते हैं, लिंक डिस्क्रिप्शन में। मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, जब तक के लिए जय हिंद।